इस वीडियो में डियर फ्रेंड्स हम चैनलिंग मैसेज और चैनलिंग सॉन्ग दोनों भी मैं बताऊंगी। और उससे पहले जो चैनलिंग मैसेज के थ्रू मुझे दो से चार दिन से बहुत सारी चीज़ें वो आई, वो वाली भी चीज़ें मैं यहाँ पे एक्सप्रेस करूँगी आपको। और उसी के साथ में एक सच्चा mentor in this journey, in spiritual journey, in this twin journey क्या होता है, और एक सच्चा mentor जो मेरे लाइफ में आए, मेरे लाइफ में मैं कैसे चीज़ें सीखी वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी। मुझे बहुत स्ट्रांगली यूनिवर्स की तरफ से ये मिल रहा था मैसेज काफ़ी दिनों से, जिसको मैं निगलेक्ट करती आई, लेकिन आज और कल में यूनिवर्स ने मुझे बहुत सारी चीज़ें स्ट्रांगली बताई कि तुम्हें ये बात शेयर करनी है सबसे। काफ़ी वक्त से मुझे बताना था बट मैं बताई नहीं थी आपको डियर फ्रेंड्स, मैं आपको बता रही हूँ आज वो सारी चीज़ें बताना चाहिए, एक सच्ची बात जो आपको पता होनी चाहिए। चैनलिंग सॉन्ग आगे सुनेंगे फ्रेंड्स, लेकिन उससे पहले आप ये चीज़ें भी ध्यान दीजिए। और एक बात, आप लोगों को ना नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है क्योंकि आप ना नोटिफिकेशन बेल आइकॉन काफ़ी लोगों ने नहीं दबाया होगा तो आपको नहीं मिलेगा डियर फ्रेंड्स। तो जो मैंने लाइव दो दिन का जो लाइव लिया था क्लास, वो लाइव लाइव चैनल में मैंने लाइव लिया था, बहुत सारे क्वेश्चन के आंसर दिए थे, तो उसका आपको नोटिफिकेशन नहीं मिला डियर फ्रेंड्स, तो वो आप ज़रूर देखिए। तो ओपन कीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि आपको पूरी नोटिफिकेशन अच्छे से मिल सके, ठीक है। तो अपने लाइफ में क्या होता है डियर फ्रेंड्स कि इस चीज़ को बहुत स्ट्रांगली यूनिवर्स की तरफ से आया है मैसेज, यूनिवर्स का है जो मुझे बताना है और बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और मैं ये दिल की बात जो है आपको सबको बताना चाहती हूँ कि हमारा जो इंट्यूशन है वो हमें सारी चीज़ें हमें बताते रहता है, लेकिन हमारा लॉजिकल माइंड बोलता है नहीं, या फिर कहीं ना कहीं चीज़ें हम गड़बड़ कर रहे होते हैं कि हम समझ नहीं पाते कि ये लॉजिकल माइंड है, इंट्यूशन बोल रहा है, लॉजिकल माइंड बोल रहा है। It's can't understand because जब हम बहुत ज़्यादा दिमाग से या किसी चीज़ को नहीं एक्सेप्ट करना चाहते, नहीं स्वीकार करना चाहते, तब वो चीज़ें हमारे साथ में होती है, ठीक है। तो उसी प्रकार से अगर देखा जाए तो मेरे लाइफ में आ, मेरे लाइफ में भी ऐसी चीज़ें हुई है, उसको आगे बताऊंगी। उससे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ एक सच्चा mentor कौन होता है, जो एक सच्चा guru कौन होता है, जो नहीं क्या आपको ना हमेशा ब्लेसिंग देते हैं। जब आप उनसे कुछ सीखते हो तो भी, और जब आप सीख के आगे बढ़ने लगते हो तो भी हमेशा उनकी ब्लेसिंग्स आपके साथ होती है। एक सच्चा mentor आपको प्रगति करने के लिए कभी नहीं रोकेगा। आप अगर कुछ कर रहे हो तो उनको खुशी होती है, लेकिन आपने उनसे उस रिस्पेक्ट को भी रखना है। मतलब जो हम लोग हैं, जो हम किसी से अगर सीखते हैं तो हमने उन उनको ना रिस्पेक्ट भी देनी ज़रूरी है, ठीक है। रिस्पेक्ट दे रहे हैं, gratitude दे रहे हो, सब अपने तरफ से आप सही कर रहे हो, ठीक है। लेकिन अगर सच्चा mentor जो होता है ना, आपका साथ हमेशा देता है। आप कितने भी आगे क्यों ना बढ़ जाओ, उनको और ज़्यादा खुशी होती है, आपकी ग्रोथ में उनको बहुत खुशी होती है और आपको हमेशा ब्लेसिंग देते हैं और ऐसे ही आगे बढ़ाते हैं हमें और आगे बढ़ाते हैं और हमेशा एनर्जेटिकली वो हमें ब्लेसिंग्स देते हैं कि तुम और ग्रोथ करो मेरा बेटा, तुम अगर ग्रोथ कर रहे हो तो मैं भी ग्रोथ कर रही हूँ, ठीक है। भले ही कितना भी कुछ ऐसी चीज़ें हो जाए कि हाँ कुछ गड़बड़ हो जाए, तो भी किसी के लिए भी हमें जलसी नहीं रखनी इस जर्नी में, बोलते हैं ना हम, या फिर बुरे कर्म नहीं करने हैं, ये सब बोलते हैं ना, किसी के लिए बैड नहीं सोचना है, सोचने भी बैड कर्मास क्रिएट हो जाते हैं। तो फिर इतने स्पिरिचुअल अवेकन पर्सन्स जब हो जाते हैं और सही कर्म को हम समझने लगते हैं और हर किसी को गॉड ब्लेस यू बोलते हो, आगे बढ़ाते हैं, हर किसी को आशीर्वाद देते हैं, ब्लेसिंग्स देते हैं, तो किस तरह से हम आगे बढ़ते हैं, you know कि हम बहुत अच्छे से जब हम mentor होते हैं हमारे ब्लेसिंग्स और प्रोटेक्शन देते रहते हैं और mentor जो होते हैं हमेशा आगे बढ़ने के लिए ब्लेसिंग देते हैं, हमेशा हमेशा आगे बढ़ाते हैं, you know. मेरे भी लाइफ में मैंने मैंने you know कि डियर फ्रेंड्स आपको नहीं पता but you don't know, but अभी मैं आज आपको बताना चाहती हूँ कि मेरे भी लाइफ में एक जगह से मैं नहीं सीखी हूँ, मैं बहुत सारी जगह से सीखी हूँ। मैंने कहाँ कहाँ से सीखा और किस किस से सीखा वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगी आगे। मैंने अपने लाइफ में इतने आगे बढ़ी हूँ तो mentor के होने के वजह से, उनके ब्लेसिंग के होने की वजह से, उनके प्रोटेक्शन के होने की वजह से मैं आगे बढ़ी हूँ। और मैंने किस किस तरह से सीखा है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। आप लोगों ने के भी कई सारे चैनल्स आप फॉलो करते हो, I know about that, everyone have lots of place. हम बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं जो हमको रेजोनेट कर रहे हैं उसको रिसीव कर रहे हैं, और जो चीज़ हमें नहीं करेक्ट लगती है उसको रिजेक्ट करना बहुत ज़रूरी है।
तो यहाँ पे मैंने जैसे अपने लाइफ में सबसे पहले मैं अगर बताना चाहूँ तो मेरी जब सबसे पहले अवेकनिंग हो रही थी, ये बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे बस मन में प्रश्न ही प्रश्न थे, मैं रोते ही जा रही थी, ये सब मेरे साथ क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, मैं इतनी तकलीफ़ में क्यों हूँ, ये क्यों भेजा आपने इनको, मैं इसको भूलना चाहती हूँ, क्यों नहीं भूल पा रही हूँ, क्यों भेजा आपने मुझे, क्यों ऐसा लग रहा है कि मैं कुछ गलत कर रही हूँ। ये in the guilty feeling you know कि क्या करूँ क्या नहीं, ऐसी अवेकनिंग प्रोसेस इतनी दुखी से, इतना सोल शॉक उस टाइम पे था। तो एकदम से एक मन में डाउनलोड हुआ कि तुम चुप हो जाओ, है ना, बिल्कुल रोना बंद कर दो। रोना अपने आप से बंद हो गया। फ़ोन उठाओ, यूट्यूब ओपन करो। सीरियसली ऐसे ही आया मेरे मन में और मैं एकदम से रोना बंद हो गया और मैं यूट्यूब ओपन की। एक ब्लैक स्क्रीन थी, उसमें सिर्फ आवाज़ था। आवाज़ में ये था कि क्या आप रो रहे हो, आपको बहुत क्राइंग हो रही है, अंदर से कुछ दुखी सा महसूस आ रहा है और आपको लग रहा है कि कोई पर्सन आपको छोड़ के गया और वो पर्सन क्यों आया मेरे लाइफ में, क्यों इस तरह से मेरे साथ हो रहा है, मैं क्यों ऐसे गलत सोच रही हूँ, क्यों मैं इतना ज़्यादा दुखी हूँ, क्यों मैं, मतलब ये सारे प्रश्न, बहुत सारे प्रश्न थे उस वीडियो में और वो सारे प्रश्न सच में मेरे थे। तो मैं यहाँ से सर हिला हिला के बोल रही थी हाँ हाँ हाँ, ऐसा लग रहा था जैसे कि माँ दुर्गा खुद मुझसे बोल रही है, जो मैं माँ दुर्गा की आवाज़ मैं सुन नहीं पाती थी तब। तो मैं बोली ये क्या, सबके क्वेश्चन के हर एक क्वेश्चन का आंसर हाँ हाँ करके मैं सर हिला रही थी। तो इस सारे क्वेश्चन का आंसर है कि तुम स्पिरिचुअल जर्नी में हो और जो पर्सन के लिए आप रो रहे हो वो आपका डीएम है, आपका ट्विन है। और वो जवाब मुझे मिला triple three high priestess madam से। मैंने उनका जब मैं उर्वशी मैम से मुझे ये जवाब मिला तो मैं शॉक्ड हो गई, ये कौन सी चीज़ है। मैं हर एक उनकी वीडियोस देखने लगी थी उस वक्त। हर एक वीडियो में उन्होंने हर एक चीज़ उन्होंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की थी, क्या होती है ये जर्नी, डीएम क्या होता है, डीएफ क्या होती है, ये जर्नी में कैसे आते हैं, ये सारी चीज़ें मैं लगातार देखने लगी थी।
देखते देखते और भी चैनल्स दिखने लगे थे, लेकिन उस वक्त मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा था। जैसे ही आंखें बंद करती अपने पार्टनर का चेहरा मेरे सामने आ जाता, मैं सो नहीं पाती थी, उठ नहीं पाती थी। इनर वर्क करना होता ये बता रहे थे मैम अपने चैनल पे, इनर वर्क करना होता है, लेकिन इनर वर्क क्या करना है कुछ समझ में नहीं आता था। तब मैं रोई जा रही थी, रोए जा रही थी, रोए जा रही थी, आ, सोने सो नहीं पा रही थी। यहाँ पे थर्ड आई पे पेन होता था, सर दर्द देता था, बहुत तकलीफ़ होती थी। उन्होंने ऑरा क्लिनजिंग करना कैसा है ये अपने वीडियो पे बताया कि देखो यहाँ पे निगेटिविटी भी अटैक करती है, स्पिरिचुअल बात कैसे करें, ये सारी चीज़ें। और इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें बताई, बचपन से अभी तक के किस किस एक्सपीरियंस को हमने आ, किया है जो ट्विन जर्नी में होती है, हमारा इंट्यूशन पावर कैसे काम करता है, और बहुत सारी चीज़ें जो अनलिमिटेड चीज़ें उन्होंने अपने वीडियो में बताई। मैं उनको देख ही रही थी, मैं देख ही रही थी, लेकिन मैं वो उस वक्त उन्होंने अपना नंबर भी अपने वीडियो में शेयर किया था, बट मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी, बट मेरी बिल्कुल हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि मैं बात करूँ। तो एक दिन ऐसे रात को थोड़ा सा नींद आँख लग गई थी, अभी तो नींद तो आती नहीं थी, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थी, लेकिन बिल्कुल शरीर को तो नींद की ज़रूरत पड़ती है, तो नींद लग जाती थी, कभी-कभी बहुत ज़्यादा नींद में चली जाती थी। तो उस वक्त एक आवाज़ आई मुझे, सीरियसली एक आवाज़ आई कि उर्वशी, ऐसे सुनाई दिया। एकदम से आँख खुली और मैंने बोला ये आवाज़ मुझे क्यों सुनाई दी और किसने बोला मुझसे ये वर्ड, और मैं किसी भी उर्वशी को नहीं जानती हूँ ना, मैं सिर्फ एक ही मैम को जानती हूँ जिनका नाम उर्वशी है। मैं उर्वशी जोशी करके मैम बताती थी अपने चैनल पे, ये तो वही मैडम की बात हो रही। मुझे एकदम से इंट्यूशन उन्हीं पे गया कि मैं किसी और को जानती ही नहीं उस नाम से। वैसे जानती थी, ऐसा नहीं कि नहीं जानती थी, किसी होंगे कोई और भी लोग इस नाम से, बट उस वक्त जो इंट्यूशन हुआ था वो इंट्यूशन सिर्फ मैम के लिए हुआ था। मुझे बाकी सब लोगों को भूल गई थी, मैं सिर्फ मैम को याद था। मैम के बारे में बोल रहा है, कौन बोल रहा है, ये कौन आके मुझे बोला, मुझे नहीं पता था उस वक्त। मेरी एंजल्स ही हो सकती है जो मुझे गाइड कर रही, मेरी माँ दुर्गा हो सकती है जिन्होंने मुझे बताया। तो मैंने उस वक्त सीरियसली मैम को कितना भी धन्यवाद बोलूँ उस वक्त के लिए भी और आज के वक्त के लिए भी, मैं हर चीज़ के लिए मैं आपको बताऊंगी क्या क्या हुआ। उस वक्त मैडम ने, मैंने मैसेज किया, ऑडियोज़ भेजे मैम को उस व्हाट्सएप नंबर पे। जैसे ही मुझे मैसेज मिला यूनिवर्स की तरफ से, तो मैम ने बिल्कुल भी ऐसा नहीं किया कि मतलब रिस्पॉन्स नहीं दिया, ऐसा कुछ भी नहीं किया। मैम ने बहुत अच्छे से रिस्पॉन्स दिया। मैम ने मुझे बोला कि डियर, बहुत सारे ऐसी चीज़ें भेजी मुझे, अफर्मेशंस भेजे ये ये करो। मैंने बोला और एक क्वेश्चन है मैम, मुझे ये बताइए। मैंने बहुत सारे ऑडियोज़ भेजे, रोते रोते भी भेजे मैंने, मैम ये ये चीज़ें हो रही है, मुझे नहीं पता मैं जर्नी में हूँ या नहीं, तो मुझे क्या करना चाहिए। तो देखो ये सब मत सोचो अभी कि तुम जर्नी में हो या नहीं, मैंने ऑडियो में भेजा था। मैम ने भी मुझे यही भेजा कि तुम ये मत सोचो अभी फ़िलहाल के लिए कि तुम जर्नी में हो या नहीं, वो बाद में सोचेंगे, पहले खुद की हीलिंग पे ध्यान दो, ठीक है। और ऐसा बोला मैम ने मुझे, तो हिम्मत मिली मुझे। और मैम से एक ही वर्ड मैंने और पूछा कि क्या डी एम्स क्या अपनी डी एफ को गलत वर्ड्स बोलते हैं मैम, ये सच है क्या, ऐसा होता है क्या? तो वो अवेकनिंग के पहले बोलते हैं, अवेकनिंग के बाद ऐसा नहीं होता है। अवेकनिंग जब दोनों भी हील हो जाते हैं तो ये चीज़ें नहीं होती, इस प्रकार से कुछ उनका आंसर था। तो मैं सीरियसली सेशन भी लेते थे और उस वक्त मेरे पास में अमाउंट को कैसे सेंड करना, फ़ोन पे कैसे यूज़ करते हैं, गूगल पे कैसे यूज़ करते हैं, ऑनलाइन कैसे पेमेंट करते हैं, इसका आइडिया कुछ भी नहीं था। और उनके चार्जेस भी बहुत कम थे, लेकिन मैं कर नहीं पा रही थी वो चीज़ को। तो मैं उस वक्त फिर यूनिवर्स से प्रेयर की थी कि मुझे यूट्यूब में ही कहीं से मैं, मुझे बता दीजिए ना कि मुझे क्या करना है, कैसे करना है, इनर वर्क क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैंने प्रेयर की। और कहीं से भी आप मुझे सिखा दो, कैसे भी करके मुझे सिखा दो, माँ दुर्गा से मैंने प्रेयर किया। उसके बाद में बहुत सारी चीज़ें हुई, मैंने बहुत सारे वीडियोस को फॉलो किया, वो मैं बताऊंगी आगे आपको मैंने किस किस के वीडियोस कहाँ कहाँ से देखे थे और कैसे कैसे सीखा। मैंने बहुत सारी जगह से सीखा, मैंने बहुत सारे स्पिरिचुअल पर्सन्स मेरे लाइफ में, मतलब स्पिरिचुअल guru के रूप में मेरे लाइफ में आए, उन सबको मैं एक्सप्रेस करती हूँ अभी यहाँ पे। तो फिर बाद में अभी रिसेंटली मैं अगर बोलूँ तो 333highpriestess6 मैम ने एक सीरियसली इतनी प्यारी डिवाइन सोल है ना, इतनी प्यारी डिवाइन सोल है कि इतनी अच्छी मैम है कि मैंने अभी रिसेंटली मेरा सबकॉन्शियस माइंड रिसेंटली मतलब हो गए 2-3 महीने से ऊपर हो गए शायद, हाँ तो लगभग। तो उस वक्त सबकॉन्शियस माइंड हीलिंग के लिए मैं मैम के पास गई थी। अभी तो मैं ग्रोथ करने लगी हूँ, तो मैम को मैंने बताया कि मैम मैं चैनल चला रही हूँ, मैं ये ऐसे ऐसी चीज़ें हैं मेरे साथ में, सारी चीज़ें मैंने एक्सप्रेस की मैम को। तो मैम ने इतनी खुश होके मुझे इतने प्यार से बताया कि बहुत अच्छी बात है कि तुमने अपनी चैनल ओपन की और ग्रोथ कर रही हो, क्लासेस चला रही हो, इन सारी चीज़ों के लिए तो मैं बहुत खुश हूँ। तो क्या मैम हमारी क्या जर्नी डिले होती है अगर हम ऐसा कुछ करते हैं? पूछा मैंने मैम से। मैम ने बताया कि ये तुम्हारा पर्पस है बेटा, ये तुम्हारा पर्पस है और तुम्हें अपना पर्पस करना जो तुम्हें यूनिवर्स करवा रहे हैं, अपने आप को बैलेंस करते हुए और लोगों को जो तुम अच्छा काम कर रही हो बैलेंस कर रही हो, ये तुम्हारा बहुत अच्छा काम है और पर्पस है।
तो तुम इसे कंटिन्यू रखो, ये मत सोचो कि मेरी जर्नी डिले होंगी। अच्छा बताओ, ये सब कर रही हो ना, फिर भी तुम कर रही हो ना इतना सब कुछ तुम्हारे साथ में। देखो एग्ज़ाम तो होते रहते हैं, तो तुम्हारे साथ में क्या क्या अच्छा हुआ? बहुत कुछ अच्छा हुआ। मैंने चैनल ओपन किया, उसके बाद ही मेरा रियूनियन हुआ, उसके बाद फिर रियूनियन होने के बाद में और भी ग्रोथ होने लगी, और भी अच्छे से ग्रोथ होके हम क्लासेस भी चलाने लगे हम सब मिलके। तो सीरियसली ये इतना सब कुछ अगर यूनिवर्स करा रहा है, ये तुम्हारा पर्पस है, ठीक है, तो इसको करते रहो बेटा। तो फिर सबकॉन्शियस माइंड हीलिंग करवाया। सबकॉन्शियस माइंड हीलिंग में मैम ने मुझे सीरियसली लगभग दो घंटे के ऊपर मुझे मुझे सुना, मुझे किया, मेरी हीलिंग करी, ठीक है। कुछ ऐसे वुंड्स थे, कुछ ऐसी चीज़ें थी वो जो कि इस जर्नी में आने के बाद में वुंड्स के रूप में कहीं ना कहीं आ गए थे और पुराने भी हो सकते हैं। सबकॉन्शियस माइंड हीलिंग जो होती है हम खुद से कई बार करते हैं बट हो नहीं पाता है, तो हमको करना चाहिए, किसी और mentor के पास भी जाना चाहिए, इसमें कोई गलत नहीं है, कोई गलत नहीं है। अगर हमने चैनल ओपन कर दिया तो हम कोई बड़े हो गए या छोटे हो गए, ऐसा नहीं समझना चाहिए। सबको अपना अपना मतलब हेल्प मांगनी चाहिए, बड़े हैं हमसे, उनसे रेस्पेक्टली बात करनी चाहिए। तो फिर जब मैंने उनसे सबकॉन्शियस माइंड हीलिंग किया, फिर बाद में मैंने एस्ट्रोलॉजी भी उनसे करवाया। देखो ये कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं है, मैं आपको सीरियसली बता रही हूँ, मुझे यूनिवर्स की तरफ से स्ट्रांगली मैसेज मिला तो मैं बता रही हूँ बस, और भी guru है मेरे, उन सबको मैं शेयर करूँगी। तो इन mentor से हमें सीखना चाहिए सब लोगों से। तो मैंने जब उर्वशी मैम से आ, फिर लिया ना, मैम ने बहुत ही प्यार से बात की, बहुत ही अच्छे से, और ग्रोथ पे फोकस करो बोला, सेल्फ हीलिंग पे फोकस करो बोला उन्होंने, और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बताई मुझे, और भी बहुत, हाँ एस्ट्रोलॉजी के थ्रू भी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने बताई। और ऐसा नहीं कि मेरा टाइम ख़त्म हो गया भागो यहाँ से, नहीं, मैम ने मुझे पूरा सुना, मेरी हर एक क्वेश्चन का आंसर दिया। और उसके बाद में भी जब मैंने उनसे कांटेक्ट किया कि मैम ये वाला क्वेश्चन मैं पूछने भूल गई थी, मैम प्लीज़ इसका आंसर दीजिए, तो मैम ने रिप्लाई भी दिया, हँसते हँसते दिया। I love you ma'am, सच में I am thank you so much. Triple three high priestess ma'am को मैं पहले से बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ और अभी और भी ज़्यादा उनके लिए रिस्पेक्ट मेरी बढ़ गई है कि वो मेरी हर बात उन्होंने सुनी। उन्होंने ये मुझे चैनलिंग मैसेज ही मिला है कि मैं बताऊँ। एक्चुअली मैंने इतना देर किया उसके लिए भी मुझे माफ़ कर दीजिए मैम। मुझे काफ़ी दिनों से आ रहा था कि मैं ये सबकॉन्शियस माइंड हीलिंग जो मुझे एक्सपीरियंस हुआ है उसको भी मैंने आपसे शेयर किया था, बट आपका जो कहने का ये था ना कि तुम आगे बढ़ो बच्चा, तुम आगे बढ़ो, मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है।
ऐसा कौन mentor होता है जो मतलब वो सच्चा mentor होता है ना। मैंने बताया कि जो हमें हमारी ग्रोथ को देखकर खुश होता है, वो triple three high priestess ma'am है, जो प्योर डिवाइन सोल है। प्योर डिवाइन सोल हमारी ग्रोथ में आगे बढ़ो और हम हम आगे बढ़ते जाओ, हमें आशीर्वाद देते हैं हर पल, हमेशा हमारे ब्रीथ, लास्ट ब्रीथ तक के हमारे साथ में है। इसी जन्म में नहीं, शायद हमारे पिछले जन्म में भी हमारे साथ थे, है ना। तो वो हमेशा हमें ब्लेसिंग देते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, तुम आगे बढ़ो। ऐसा नहीं कि तुम मतलब थोड़ी देर मेरे से सेशन ले लिया तो तुम मेरी हो, दासी बन गई हो, ऐसा कोई नहीं हो, ऐसा mentor नहीं होता, ये mentor नहीं कहलाता है। आगे बढ़ते हुए, ग्रोथ करते हुए खुश होता है। तो वो मैंने उनके अंदर देखा, एक प्योर डिवाइन सोल, एक प्योर डिवाइन फेमिनाइन ऐसी ही होती है, सच्ची डिवाइन फेमिनाइन जो मतलब सच में दूसरों को ग्रोथ करते हुए खुश होता है ना, वो है। भले ही उनसे दूर रहो या पास रहो, उनको ब्लेसिंग देते रहना, गॉड ब्लेस यू. ये है सच्चा प्यार। मैंने जो अपनी triple three high priestess ma'am से मैंने देखा उनके अंदर ये चीज़ें। I love you ma'am, I love you and thank you so much for everything ma'am. Thank you, thank you so much triple three high priestess ma'am, thank you so much, I love you so much. Urvashi ma'am, thank you, thank you, thank you, thank you. अगर मुझसे कोई भी गलती हुई हो जाने अनजाने में तो मुझे माफ़ कर देना। वीडियो बनाने के पीछे मेरा सिर्फ और सिर्फ gratitude पे करने का मीनिंग था और मैं आपको क्लियरली सबको शो करना चाहती थी, इसीलिए मैंने स्क्रीनशॉट भी लगाया है यहाँ पे। माफ़ कर देना माँ। उसके और उसके बाद मैंने जैसे कि बताया कि मेरे पास में पहले मैं पैसे कैसे मतलब अरेंज करूँ समझ नहीं आता था, तो मैंने प्रेयर किया था यूनिवर्स से कि मुझे इनर वर्क में क्या-क्या करना है समझाइए यूनिवर्स। तो उस वक्त मुझे TwinFlamesCoachChandigarh का चैनल मिला और सर ने, परम सर ने बहुत ही अच्छे से समझाया। फिर रितु मैडम ने भी बहुत अच्छे से अपने चैनल पे समझाया, लाइव मेडिटेशंस करवाए, जिससे कि मैं बहुत सारे मेडिटेशंस उसमें से किए थे। उस वक्त धीरे-धीरे हील होने लगी थी, ठीक है। तो फिर उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा, मेडिटेशन सीखे कैसे होते क्या होते, और उसको फॉलो भी किया। फ्री मेडिटेशंस कराते हैं उसको। मैंने पर्सनली उनसे कांटेक्ट नहीं किया कभी, क्योंकि मैं उतना अफोर्ड कर ही नहीं पाई थी। मैंने यूनिवर्स से प्रेयर किया था, तो ऐसे ऐसे फ्री सेशन जो लेके आते हैं ना तो बहुत सारे लोगों का बहुत फ़ायदा होता है। Thank you Ritu madam और thank you Param sir, आपने अपने वीडियो में बहुत सारी चीज़ें हमें सिखाई है। हर एक चीज़ जो आप हमें बताते हो ना, बहुत ही पावरफुली वो हमारे लिए यूज़फुल होता है। हम आपके प्यारे बच्चे हैं और मैं भी आपकी प्यारी बच्ची हूँ। अगर आप कभी मेरा वीडियो देखते हो, नहीं देखते हो, मुझे नहीं पता है, बट जब भी अगर इन फ्यूचर अगर आप मुझे देख पाए तो मैं आपको दिल से gratitude करना चाहती हूँ, क्योंकि हम सब लोग, आप हमेशा अपने वीडियोस में कई बार बोलते हो कि आप सब लोग कुछ पर्पस करने आए हो और कई लोग आप खुद कोच बन के भी और लोगों की हीलिंग करोगे। तो उन्हीं में से मैं आपकी प्यारी शिष्या हूँ जो इस तरह के काम में आगे बढ़ने लगी हूँ। और भी चीज़ें कर रही हूँ सर मैं, और भी चीज़ें कर रही हूँ। मैं एक टीचर के रूप में टीच भी करती हूँ। Thank you so much sir, Param sir and Ritu ma'am को बहुत बहुत धन्यवाद। मैं पर्सनली भी उनसे आ, मतलब जुड़ी हुई हूँ उन चीज़ों के लिए जो कि फ्री सेशन कराते हैं उन चीज़ों के लिए। Thank you sir, thank you ma'am. और मिशन जीनियस सर, उसके बाद में मिशन जीनियस सर जब मुझे मुझे बार बार उनका वीडियो सामने आया था, जब मैंने प्रेयर किया यूनिवर्स से कि मैं सीख सकूँ कि क्या किस प्रकार से मेडिटेशन किया जाता है, कौन सा इनर वर्क करना चाहिए और बहुत सारी चीज़ें, तो तब मुझे संजीव मलिक जी के चैनल दिखे। उसमें से चक्रा मेडिटेशन जो मैंने बहुत पहले भी आप लोगों को शेयर किया था और बताया था कि देखो ये यहाँ से करो अगर करना है, चक्रा मेडिटेशन यहाँ से कर सकते हैं या फिर जो भी जिस भी प्रकार से कर सकते हो। फिर उसमें सर ने देखो एक बार लाइव सेशन, बहुत सारे लाइव सेशन लेते हैं और फिर कर्म बंधन के बारे में बताया, जिसको कि इंग्लिश में कहा जाता है सोल कॉन्ट्रैक्ट, और उस पर भी उन्होंने मेडिटेशन करवाया। डीएनए रिपेयरिंग और बहुत सारी चीज़ें उन्होंने अपने वीडियोस में बताई। एंजल से कैसे कनेक्ट करते हैं बताया, एंजल्स को कैसे बात करते हैं, कैसी चीज़ें होती है, वो सारी चीज़ें बताई। उन्होंने रेकी के बारे में बताया, उन्होंने हर चीज़ अपने चैनल पे बताई है, हर चीज़ ए टू जेड, अपने आप को कैसे वैल्यू करना, और ये सारी चीज़ें अपने चैनल पे उन्होंने बताई है। और उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है, सब कुछ सीखा है, बहुत कुछ सीखा है। तो फिर वो चीज़ें और भी मैंने वीडियोस देखे, इसके अलावा भी सर के भी बहुत सारे वीडियोस देखे और भी, तो gratitude पे करना चाहती हूँ आज मैं संजीव मलिक जी सर को कि थैंक यू सर, आपके वीडियो से हमें बहुत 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 फ़ायदा मिला है, हम सबको मिला है, मुझे तो मिला ही मिला है। मैंने अपने लाइफ में एक guru के रूप में, और मैंने इनको कम, सर को कमेंट भी किए थे, तो सर हमेशा मुझे रिप्लाई करते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं करते हैं, बिल्कुल करते हैं, कमेंट के रिप्लाई करते हैं।
हर प्रकार से। तो इस प्रकार से मैं जो भी पूछी हूँ उनसे उसका समाधान मिला है मुझे। मुझे बहुत खुशी होती है कि इतने अच्छे से हमें गाइड कर रहे हैं sir. Thank you so much Sanjeev Malik sir, thank you so much. इतने अच्छे आपके चैनल हमें बहुत हेल्पफुल होती है। आप जो लाइव सेशन लेते हो उसमें भी बहुत अच्छा लगता है। Everything is so best sir, so best and I like that. उसके अलावा फिर मैंने हमारे और सर थे, तो इस तरह से मेरी जर्नी मेंटर्स के द्वारा चली। और भी जो गुरुजन मेरे रहे हैं और भी वीडियोस देखे हैं और भी चीज़ें सीखी हैं और भी बहुत सारी चीज़ें सीखी है मैंने अपने और भी mentor से, जिनको आप लोग नहीं जानते हो। यहाँ पे भूमि पे मैंने जब प्रेयर किया तो यूनिवर्स ने मुझे घर के पास में ही ऐसे कुछ गुरु, कहने का मतलब ये है कि माँ दुर्गा, शिव शंकर भगवान ने मुझे हर पल किसी न किसी रूप से मेरी मदद की है और आगे बढ़ते गए हम, बढ़ते गए। और यहाँ पे अब मैं माँ दुर्गा शिव शंकर भगवान से पहले से जुड़ी थी बचपन से ही, लेकिन उस लेवल को समझ नहीं पाई थी। अब जाके मैं उनसे डायरेक्टली जब कनेक्ट कर पा रही हूँ, इतने हाई वाइब्रेशन में मुझे लेके आए हैं। और अभी भी मुझे देखो, हर किसी को गुरु की आवश्यकता करती है, पड़ती है जर्नी में, मेंटर्स की आवश्यकता पड़ती है। और वो सच्चे मेंटर्स जो होते हैं हमेशा हमें प्रोटेक्ट करते हैं, हमें ब्लेसिंग देते हैं, हमें आगे बढ़ाते हैं। उनके साथ कितने भी दूर क्यों ना हो हम, वो हमेशा हमारे साथ होते हैं। माँ दुर्गा शिव शंकर भगवान कहते हैं अपने कर्म हमेशा अच्छे बनाए रखो, अच्छे इंटेंशन रखो। और मैंने हमेशा अच्छे इंटेंशन से हमेशा सबको gratitude पे करते आई हूँ और कर रही हूँ। I love you all my gurus, thank you so much, जिन्होंने सच में मुझे आज भी प्रोटेक्ट करके रखा है, आज भी मुझे ब्लेसिंग दे रहे हैं, आज भी मुझे आगे बढ़ने का हर पल मुझे सहारा दे रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं directly indirectly. Thank you so much, जो मेरा हमेशा अच्छा चाह रहे हैं मेरे प्यारे गुरुजन, मेरे mentors. I love you all, I love you so much, I love you. DM की एनर्जी क्या चल रही है, डीएफ की एनर्जीज क्या चल रही हैं और सॉन्ग कौन सा है। डीएम और डीएफ की एनर्जीज बहुत ही प्यारी वाली है काफ़ी लोगों की, लेकिन अभी भी काफ़ी डीएम्स के कर्मास हैं जो बचे हैं, उसको निपटा तो रहे हैं साथ साथ में। कुछ कलेक्टिव एनर्जी में दो एनर्जीज मुझे पिक पिक हुई है डीएम्स की। पहली ये कि कुछ डीएम्स को जर्नी के बारे में अंदाज़ा लग चुका है, कनेक्शन समझ चुका है।
और वह इस जर्नी को समझने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरा कलेक्टिव एनर्जी ये कि इस जर्नी को समझकर भी काफ़ी लोग उस पर अप्लाई नहीं कर रहे हैं। तो दोनों भी सिचुएशन में दोनों को भी एक्शन ओरिएंटेड बनने के लिए थोड़ा सा एक्शन जो बीच में लिया था, मैंने बताया था आप लोगों को, वो थोड़ा बहुत डगमगाते रहता है। इंक्वायरी, चीज़ें समझना ना समझना, जो डीएफ बार बार पीछे पड़ पड़ के जर्नी के बारे में समझाने की कोशिश कर रही है, अगर थ्री डी में तो नहीं होने वाला, फाइव डी में समझाओ बच्चा, ये बोल रहे हैं यूनिवर्स। अभी कर्मा रिटर्न का टाइम है काफ़ी लोगों को, कुछ ही दिनों में। अब जो आगे आने वाला मंथ होगा वो और भी कर्मा रिटर्न देगा, लेकिन अभी जो फ़िलहाल है हम सबको कर्मा रिलीजिंग करना है सबको। दो चार दिन और आप लोग इस कर्मा रिलीजिंग का प्रैक्टिस कीजिए। कर्मा रिलीजिंग किस प्रकार से करना है? कुछ लोगों को लगता है कि कर्मा रिलीजिंग सिर्फ मेडिटेशन से हो जाएगा। नहीं बच्चा, अच्छे कर्म भी करने बहुत ज़रूरी है। जो बैड कर्मा से उसको रिलीज़ करना है ना, है कि नहीं? तो जो चीज़ यहाँ पे कर्म बंधन के बारे में मिशन जीनियस सर ने जो बताया था, उसमें तो बाद में पता चला था, लेकिन मैं यूनिवर्स की तरफ से मुझे मैसेज बहुत सारे मिले थे और मैंने जो करवाया था उसमें मैं तीन चार चीज़ें एक ही इसमें मिक्स करके बना देती हूँ कई बार, क्योंकि आप लोगों को बार बार हर एक चीज़ के लिए भटकना ना पड़े, है ना? तो वो बहुत फ़ायदेमंद होता है। डेफिनेटली बहुत आगे बढ़ते हुए हम सब आगे बढ़ रहे हैं। तो इसीलिए ना जिस भी कर्मास में फंसे हुए डीएम्स या डीएफ, उन सारे चीज़ों का अब धीरे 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 निपटारा होते जाएगा। कुछ मैंने बताया था आप लोगों को, आप लोग लाइव देखो, उसमें मैंने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई है। लाइव मतलब लाइव मैंने लिया था दो दिन, मैंने लाइव लिया था यहाँ पे यूट्यूब में, ठीक है। तो वो उसमें जो मैंने चैनलिंग की और चैनलिंग सॉन्ग जो है उसको भी समझो, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे भी मैं चैनलिंग सॉन्ग बताऊंगी, वो गाना है तुमसे प्यार हुआ पहली बार हुआ, तुमसे प्यार हुआ, छाई है बेताबी, करूँ मैं क्या करूँ, तो ये गाने का यहाँ पे आ रहा है कि आपको इस कदर से प्यार कर रहे हैं। ये गाना जब आप सुनोगे ना, आपकी डीएम की एनर्जी है, आप तो बहुत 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 प्यार कर रहे हैं, आपको किस तरह से याद कर रहे हैं, किस तरह से आपको फील करना चाह रहे हैं, किस तरह से आपको महसूस करते हैं, वो सारी चीज़ ये गाने में आपको महसूस होंगी, ठीक है। और इसके अलावा यूनिवर्स बोल रहे हैं कि आप ना सब डीएफ एंजॉय करो अपनी लाइफ में, आगे बढ़ो। God bless you everyone, love you all. In work properly करना।